What's up welcome back to our YouTube channel medical and nurses hub. तो यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। तो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया हुआ है यूपी एनएचएम की। उत्तर प्रदेश में बम्पर वैकेंसी निकली है community health nurse sorry community health officer की पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा, क्योंकि विदाउट जब तक कोई भी नोटिफिकेशन मुझे ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं मिलता मैं आपके साथ शेयर बिल्कुल भी नहीं करती। तो यहाँ पर आपको यूपी एनआरएचएम की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यूपी एनएचएम की नेशनल हेल्थ मिशन की वेबसाइट को ओपन करना है। Then after आपको अपडेट सेक्शन में जाना है। तो यहाँ पर आपको ये अपडेट सेक्शन में पूरा प्ले हो रहा है, तो यहाँ पे आपको व्यू ऑल पर सिलेक्ट करना होगा। Then after ये फर्स्ट नोटिफिकेशन है जो शो हो रहा है वो क्या है, recruitment notification of 2800 vacancy of CHO। तो यहाँ पर अभी ज़्यादा डिटेल में नोटिफिकेशन नहीं निकाला है, ओनली यहाँ पर जो six month certificate in community health for nurses की पोस्ट के लिए जो वैकें नोटिफिकेशन निकला है 2800 वैकेंसी के लिए 2800 पोस्ट रहने वाली हैं इसमें। तो यहाँ पर क्या रहेगा, आपकी डायरेक्ट पोस्टिंग नहीं होनी है। यहाँ पर आपके लिए कहा गया है कि छः महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी आपको। पहले आपका एग्ज़ाम होगा, then आपको छः सिलेक्ट होंगे तो छः महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी। Then उसके बाद आपको जो under the Ayushman Bharat scheme के तहत जो भी उत्तर प्रदेश में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर हैं, सी एस सब सेंटर्स हैं, वहाँ पर आपकी पोस्टिंग की जाएगी। तो यहाँ पर फाइनल एग्ज़ाम के बाद आपकी पोस्टिंग की जाएगी। तो सेम है कि आपका पहले एग्ज़ाम होगा, then exam के बाद आपका सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन के बाद आपको छः महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग के बाद आपके दो पेपर होते हैं, वो पेपर आप क्लियर कर लेंगे तो आपको जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है वहाँ पर पोस्ट कर दिया जाएगा। तो हम बात करेंगे कौन कौन एलिजिबल रहेगा अप्लाई करने के लिए, क्या एज लिमिट रहेगी। तो यहाँ पर साफ कहा है कि जो वैकेंसी है 2800 पोस्ट के लिए, 2800 पोस्ट के लिए सिक्स मंथ सर्टिफिकेट ट्रेनिंग रहेगी आपकी इसमें कम्युनिटी हेल्थ फॉर नर्सेस के लिए। तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए GNM, general nursing and midwifery, BSc nursing, post basic BSc nursing वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एज लिमिट बहुत ही अच्छे से काउंट की गई है, थर्टी फाइव ईयर्स, पैंतीस साल तक एज लिमिट है, जो एज लिमिट वाले अप्लाई कर सकते हैं। एंड then जो यूपी गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशन होंगे वो अप्लाई करके यहाँ पर रख दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो वैकेंसी निकली है तो इसमें अच्छी बात यह है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज थे कि जीएनएम वाले अप्लाई कर पाएंगे या नहीं। तो यस, इस बार GNM, BSc nursing, post basic BSc nursing वाले अप्लाई कर सकते हैं।
Candidate must have registered as nurse and midwife from UP nurses. तो आपके पास वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए जब आप अप्लाई करें तो यूपी नर्सिंग काउंसिल का आपके पास रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है, तभी आप लोग अप्लाई करें। तो अब मैं आपको एक बार फिर से ये लाइन रिपीट करती हूँ, आप लोग बार बार ना तो कमेंट्स करें, ना कॉल करें, ना मैसेज करें कि एमपी वाले भर सकते हैं या नहीं। तो यदि आपके पास उत्तर प्रदेश का नर्सिंग रजिस्ट्रेशन है तभी आप लोग अप्लाई करें। यहाँ पर साफ कहा गया है कि only online application will be accepted and vacancy shall be subjected to state reservation policy of UP. तो यहाँ पर साफ कहा है कि वैकेंसी उत्तर प्रदेश वालों के लिए निकाली गई है, तो इसमें जिनके पास यूपी नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन हो वही लोग अप्लाई करें। यूपी के जो रिजर्वेशन पॉलिसी रूल्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई किए जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि यहाँ पर जो यूपी में जो वैकेंसी निकली है ये, तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के पास किसी भी जो recruitment process form filled up होने के बाद ये कैंसिल भी कर सकते हैं। आप क्वालिफाइड नहीं हैं तब भी कैंसिल कर सकते हैं, पोस्ट को भी घटा बढ़ा सकते हैं, सभी चीज़ें इनके पास हैं, सभी राइट्स हैं। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट कब होंगे? 30 जून 2021 से अभी फॉर्म फिलअप स्टार्ट नहीं हुए हैं। Online submission of application start from 30 जून 2021 सुबह 11 बजे से लेके 20 जुलाई 2021 तक रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक फॉर्म फिलअप होंगे। और आपको time to time detail information के लिए जो यूपी एनआरएचएम गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर जाके विजिट करते रहना है, क्योंकि अभी एक पेज का नोटिफिकेशन निकाला है, आपको अलर्ट कर दिया गया है। अलर्ट ही हम कह सकते हैं कि वैकेंसी आ गई है यूपी में, आप लोग अपनी तैयारी रखें। और कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज करें, कॉल बिल्कुल भी ना करें, जब बहुत ही इमरजेंसी हो तभी आप लोग कॉल करें। तो यहाँ पर जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं वो रेडी रहें, 30 तारीख से फॉर्म फिलअप होंगे, अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। So guys, thank you for watching us and bye bye, good night.